गैंग्स्टर मुक्तार अंसारी की मौत के बाद सियासत अभी जारी है राश्ट्रे शोषित समाज पार्टी के अध्यक्ष स्वामी प्रसाद मौरे ने मुक्तार अंसारी की मौत पर सवाल उठाए हैं और योगी सरकार पर हमला बोला तो वही समाजवादी पाची की नेता और सांत जिम्पल यादव देभी गाजिब और पुर्शासन पर निशान असा था माने की साजिस का जो आरोफ था इस घटना सो सच सावित हुआ कि सरकारी अरक्ता लोगों की पकड़ में आ गई परिबार वाले आरोफ मजार है तो यह भी उनके आरोफ है सरकार को और यह बात एकदम साफ तरीके से रखनी चाहिए जो लोग संचिता की बात करते हैं प्रारब्ट की बात करते हैं तो यह भी जानते कि जहां एक तरव द्रशित करमफल है वहीं अद्रशित करमफल भी है वो लोग जानते हैं सच्चाई क्या है और सच्चाई वो लोग जानते हैं चाहे जितना भी छपाले सच्चाई से वो खूरी दरव बाकिया है और एक बड़ी खबर आपको बताने तेज रफ्तार से चली आंदी और बारिश ने पश्चिम मंगाल के जलपाई गुड़ी जिले में काफी तबाही मचा दी है जिले के अलग-अलग इस्तों में आंदी के चलते बड़े बड़े पेर उखड़ गए तूफान की चपेट में आने से जिले में अब तक पांच लोगों की मौत हो चुकी है देरशाम मुख्यमंत्री ममता बेनर जी जलपाई गुड़ी के हालात का जाइजा लेने और प्रभावितों से मिलने पहुची उन्होंने इस दौरान उन इलाकों का भी दौरा किया जहां तेज हवा उने जम कर तबाही मचाई सौ से जादा लोगों के घायल होने की जानकारी है पी एन मोधी ने भी जलपाई गुड़ी के लोगों के प्रती अपनी समवेदना जताई है तो जलपाई गुड़ी में तेजांदी और तूफान की वज़े से अब तक पांच लोगों की मौत हो चुके देरश्राम के तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जब मुख्य मंतरी ममता बैनरजी वहाँ पर पहुची थी और प्रभावित लोगों से उन्होंने मुलाकात की हो आज और नरे ये वज़ाए पांच अंगु मर गिया आव और तो अबिसी अधैन को जो कारना है जलपाई गुड़ी के तूफान प्रभावित लोगों के प्रती समवेदना जताते हुए PM मोधी ने भी ट्वीट किया उन्होंने लिखा मेरी समवेदना पश्यम बंगाल के जलपाई गुड़ी मैना गुड़ी इलाखों में तूफान से प्रभावित लोगों के साथ हैं उन्होंने आगे लिखा उन लोगों के प्रती समवेदना जिन्होंने अपने प्रिया जनों को खोया है अधिकारियों से बात की और उनसे भार बारिश उसे प्रभावित लोगों को उचित साहिता सोनिश्यक करने के लिए मैंने कहा है मैं सभी भाजपा के बंगाल कारेकरताओं से प्रभावित लोगों की साहिता करने का आग रहा करूंगा दिल्ली में बैठके हमारे जो सांसत बनेंगे वे हमारी आवाज उठाओंगे ये इसलिए गटबंदन मना इसलिए जो है पना पश्ची में उत्तरपदेश की सड़के, यहां की गलियां, यहां के महले, यहां की चौपाल ग्राउंड रिपोर्ट के दौरान जितनी गहराई में जाओ बातें और भी जादा पता चलती है सबसे जादा चर्चा बाखपत मेरट मुझफफर नगर की सीटों की हो रही है बीजेपी जानती है कि जाटू का वोट कितना एहम है और अब तो आरलडी भी साथ है मुझफफर नगर में योगी आदित्यनात ने राम मंदिर का जिक्र किया तो शामली में राम मंदिर के साथ चौधरी चरण सिंग्की भी बात की तो शाली में किसानों के मसीया चौधरी चरण सिंग्की को भारत का सरोच नागरिक सम्मान भारत रद्द ब्राप मुआ है ये दिरास्त का सम्मान है चौधरी साथ किसानों के मसीया पी मेरट डिविजन में ही चौधे लोगसभा सीट आती है 2014 में लोगसभा चुनाओं में बीजेपी ने इस डिविजन की चौधे की चौधे सीट जीती थी 2019 में बीजेपी चौधे में से साथ ही सीट जीत पाई थी ये रास्ता मेरट की ओर जा रहा है और आगे पश्यमी उत्तर प्रदेश की ओर उसी तरीके से उत्तर प्रदेश की राजनीती में भी यह बास सर्म मानी है कि जिसने मेरट जीत लिया उसने पश्यमी उत्तर प्रदेश का किलाफते कर लिया और अगर ऐसा हो जाता है तो उत्तर प्रदेश में उस राजनीतिक पार्टी की राह बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी और अपने विरोधियों को वो चारों खाने चित कर देगी 2024 में बीजेपी इसी नुकसान की भरपाई करना चाहती है और जाटों का वोट इसमें सबसे एहम रहने वाला है यही वज़े है बीजेपी ने RLD के साथ गड़ बंधन किया मेरट में प्रधानमंत्री का आना इसी लिए एहम हो जाता है क्यूंकि मेरट यूपी में उन 20 क्लस्टरों में से एक है जहां बीजेपी ने प्रधानमंत्री की रैली का प्लान तयार किया है और आज दिली के जाम लीला मैदान में इंडिया की 28 राजनितिक पार्टी आप केंदृ सरकार के खलाफ लोगतंत्र बचाओ रैली करने वाली है अर्विंद केजरिवाल की गरफतारी की बाद आयोजित इस रैली को विपक्ष की एक जुटता की तौर पर देखा जा रहा है तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस ने इस साफ कर दिया है कि ये किसी एक व्यक्ति या पार्टी केंदृत रैली नहीं बलकि लोकतंत्र और समिधान बचाने के लिए इंडिया के 28 जलों की रैली है इसमें सभी जलों की प्रतिनीधी हिस्सा लेने वाले हैं रैली का मकसद बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी, विपक्ष के नेताओं पर केंद्र की एजनसी की तरफ से हमले और विपक्ष की नेताओं की गिरफतारी और कॉंग्रिस की बैंक खाते, फ्री समेथ तमाम दूसरे मसले रहें क्रांती, भूमी, मेरच की सरजमी पर पीम मोदी आज गरजने वाले हैं पीम मोदी की होने वाली इस रैली की सभी तैयारियां पुखता कर ली गई है सबसे बड़ी बात ये है कि एंडिये का कुनबा भी पीम मोदी के साथ मंच साज़ा करने वाला है ये रैली इसलिए भी बहुत खास है क्योंकि लोकसभा चुनाव का बिगुल बजने के बाद ये पश्चिमी उतर प्रुदेश में पीम की पहली रैली है झाल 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 झाल